तो हेलो स्टूडेंट्स, आपके लिए एक और Practice Session मैं लेकर आया हूँ। यहाँ पर हम और कुछ अच्छे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे कि अब JEE में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। वहाँ पर इनइक्वलिटी को मिक्स कर दिया जाता है। जैसे कि ये क्वेश्चन है Nature of Roots से रिलेटेड ही है और पर इनइक्वलिटी को मिक्स कर दिया है। कैसे मिक्स किया है उसके लिए मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ बोला है for the what value of m, m की वैल्यू पूछी गई है कि roots of the equation are not real. Real नहीं होंगे तो कैसे होंगे? इमेजिनरी होंगे, है ना। रियल नहीं है तो रूट्स कैसे हैं? इमेजिनरी हैं। तो इमेजिनरी के लिए हमें कंडीशन यूज करनी है। इमेजिनरी कंडीशन क्या होती है? डी लेस देन जीरो। तो हम यहाँ कंडीशन यूज करेंगे। सबसे पहले फिर से लिख लेते हैं। हमेशा स्टार्टिंग में, अभी आप बिगनर लेवल पर हो, स्टार्टिंग प्रैक्टिस करनी है, एबीसी जरूर लिखा करो, बाद में इतनी प्रैक्टिस हो जाएगी एबीसी लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो यहाँ हमारी कंडीशन क्या है फॉर इमेजिनरी, हम लिखेंगे फॉर इमेजिनरी, इसको शॉर्ट में लिखते हैं आईएमजी, इमेजिनरी रूट्स। हम क्या लिखेंगे? D should be less than zero, मतलब b square minus four a c should be less than zero. ये वैल्यूज हम पुट कर देते हैं। अब यहाँ पर बी की वैल्यू माइनस वन है, माइनस वन का square minus four into a one है और सी क्या है? M, this should be less than zero. So one minus four m less than zero. Four m को हम उधर भेज देते हैं तो हमारा क्वेश्चन बन जाएगा one less than four m. Four को इधर शिफ्ट कर देते हैं लेफ्ट हैंड में, तो इसको थोड़ा अच्छे से लिखते हैं। एम की तरफ ग्रेटर का साइन था तो m should be greater than one by four. और इंटरवल में लिखा था, इसको देखा था हमको ऐसे, इसको कैसे लिखना होता है इंटरवल के फॉर्म में, आ, जो हमने इनइक्वलिटी वाला चैप्टर पढ़ा है, नहीं देखा है तो आप उसके प्ले लिस्ट में जाके वीडियो चेक कर सकते हो। यहाँ से हम इसको लिख सकते हैं m belongs to one upon four से लेकर इनफाइनाइट। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। मतलब हम किस पर टिक करने वाले हैं यहाँ पर? ए ऑप्शन पर टिक करने वाले हैं। A is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पर मतलब क्या हुआ है, m की वैल्यू आई, मतलब m यदि वन बाय फोर या इससे ज्यादा होगा तब, तब ये जो इक्वेशन है हमेशा ही d की वैल्यू कैसी देंगी, निगेटिव वैल्यू हमें मिलेगी, और निगेटिव मिलेगी इसका मतलब रूट्स कैसे होंगे, इमेजिनरी। ये इसका मीनिंग होता है। ओके, ये नेक्स्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें बोला गया if the roots of the equation are real, यदि रूट्स रियल हैं तो क्या, डायरेक्टली नहीं बोला है पर ऑप्शन से हमें देख सकते हैं। ऑप्शन में क्या दिख रहा है, सब जगह ए लिखा हुआ है, मतलब ए की वैल्यू बतानी है किस रेंज में होगी, ए की वैल्यू हमें कैलकुलेट करके बताना है। ठीक है, तो चलिए इसको भी उसी तरह कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले क्या लिखना है हमें, ए बी सी की वैल्यू, ए कितना है वन, बी कितना है हमारे पास माइनस एट, और सी कितना है हमारे पास a square minus six a.
ओके, अब याद रखना ये वाला ये और ये वाला ये अलग अलग है, है ना। चाहो तो उसको कंफ्यूजन से बचने के लिए कैपिटल ए भी हम इसको ले सकते हैं, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। नाउ नेक्स्ट, अब क्या करना है, रियल बोला गया है ना, रूट्स कैसे बोले गए हैं, रियल, इसका मतलब d should be greater than equal to zero, मतलब b square minus four a c, b की वैल्यू डाल देते हैं हम डायरेक्टली, हमें प्रैक्टिस हो गई है, माइनस एट का square minus four a into c, a की वैल्यू वन इंटू सी की वैल्यू कितनी है, a square minus six a, this should be greater than equal to zero. तो यहाँ कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर माइनस मल्टीप्लाई कर minus four a square plus, twenty four a greater than equal to zero. इस इक्वेशन को थोड़ा छोटा बना लेते हैं। छोटा कैसे बनाएंगे, तो मुझे दिख रहा है सभी में मैं फोर से डिवाइड कर सकता हूँ पूरे में, और मैथमेटिकली ये करेक्ट भी है। फोर से डिवाइड करते हैं कितना मिलेगा, सिक्सटीन मिलेगा, ये कट हो गया, और ये कितना मिलेगा, सिक्स मिलेगा हमें। इस तरह से मैंने यहाँ पर लिखा है, तो ये कितना हो गया, sixteen minus a square plus six a. अच्छा, ये ए स्क्वायर क्या है, निगेटिव है, और हमें स्क्वायर वाला टर्म निगेटिव पसंद नहीं है, क्योंकि है ना हम उतना अच्छे सोच नहीं पाते, उतना कनेक्टेड फील नहीं करते। तो हम सारे टर्म्स को कहाँ ले जाते हैं, राइट हैंड साइड में ले जाते हैं। तो ये बन जाएगा ए स्क्वायर पॉजिटिव हो जाएगा, माइनस सिक्स से हो जाएगा, माइनस सिक्सटीन हो जाएगा, और दूसरी राइट हैंड साइड में जाएंगे तो यहाँ ग्रेटर की जगह अब लेस का सिंबल दिखेगा। इस तरह से हमारी इक्वेशन बन गई। अब इसको फैक्टराइज करके हमें सॉल्व करना है, जैसा कि इनइक्वलिटी वाले चैप्टर में हमने किया था। इनइक्वलिटी इस पर चैप्टर मैंने इसलिए सबसे पहले उस पर वीडियो बनाए क्योंकि वो बेसिक है JEE के लिए, हर चैप्टर में वो चीजें यूज आएंगी। इसको हम फैक्टराइज करेंगे तो माइनस सिक्स को कैसे हम ब्रेक कर सकते हैं, माइनस एट और प्लस टू में, क्योंकि minus eight into two minus sixteen मिल जाएगा, ऐड करने पे माइनस सिक्स आएगा। तो ये आ जाएगा a minus eight into a plus two less than equal to zero, इस तरह से ये मिलेगा। अब इसको सॉल्व कैसे किया जाता है, याद है मेथड, वेवी कर्व मेथड हम बोलते थे उसको, वेवी कर्व मेथड। वहां पर हम प्लॉट करते हैं, रूट्स माइनस टू पे जीरो होगा और यहाँ एट पर जीरो होगा। इसको हमने प्लॉट किया, राइट हैंड साइड से क्या लिखते हैं, प्लस माइनस प्लस। नाउ अभी हमारा इंटरवल कौन सा चाहिए हमें, लेस है तो लेस मतलब बीच वाला चाहिए, निगेटिव वाला चाहिए। तो इसका मतलब हम बोलेंगे ए बिलोंग्स टू आएगा माइनस टू से लेकर एट, और इक्वल का साइन लगा हुआ है इसलिए क्लोज इंटरवल। तो देखो कौन सा आंसर होगा, सी आंसर, सी ऑप्शन हमें सही आंसर दिखा रहा है। आप देखोगे ए और सी में वैल्यू सेम है बट इक्वल का साइन डिफरेंट है, तो हमें इक्वल भी चाहिए रियल के लिए, है ना, क्योंकि इक्वल जब जीरो के इक्वल होगा डी तब भी वो रियल में काउंट होता है, इसलिए सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा ये क्वेश्चन हमने किस तरह किया, यदि समझ में नहीं आया है फिर से इसको रिपीट करो, दोबारा से इसको सुनो और डेफिनेटली आपको ये समझ में आ जाएगा। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट चीज़ नहीं है ना। ओके, इसके आगे हम और भी अच्छी अच्छी चीज़ें देखेंगे, नए नए कॉन्सेप्ट देखेंगे आगे के वीडियो में। Thank you very much.